हेलो दोस्तों, मैं हूं शिमक्रम और आप देख रहे हैं Digital A2Z Channel. जी हां दोस्तों, आज हम बात करेंगे टेंथ क्लास के जो नए पैटर्न है दो हज़ार बीस इक्कीस सेशन में कोरोना काल में, यानी बहुत सारे स्टूडेंट अभी हम जैसे Important Question गेस किए थे और लगभग आपको अच्छी सुबह में, तो उसी के बाद बहुत सारे स्टूडेंट ने कमेंट करने लगा कि सर जो अभी बताया गया है तीस क्वेश्चन यानी तीस परसेंट क्वेश्चन जो है ऑब्जेक्टिव होगा, तो वो क्या है, वो कैसे बनेगा। उसके साथ फिर बताया कि दो अंक वाला कैसे होगा, थ्री अंक वाला कैसा होगा, तो वो पूरा डिटेल्स हम इस video में बात करेंगे। ये आपका मॉडल सेट है, आप देख सकते हैं ये मॉडल सेट है कक्षा दसवीं के लिए। और यहाँ पे कुल प्रश्न जो होंगे, इससे पहले कुल तीस प्रश्न होते थे, लेकिन अभी जो है फोर्टी नाइन यानी पचास प्रश्न होंगे, तीन घंटा समय रहेगा, फुल मार्क का नब्बे रहेगा। अब इसमें क्वेश्चन कैसे कैसे है देखिए, पहले इस चीज़ को पढ़ लेते हैं और video को ज़रा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये video लास्ट तक आप देखते जाइए, तभी जो है आपको बहुत कुछ यहाँ पे मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम सामान्य निर्देश को देखें तो यहाँ पे लिखा गया सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, यानी इस प्रश्न पत्र में उनचास उनचास प्रश्न होंगे जो चार खंडों में यानी ए बी सी डी में विभाजित है। खंड ए में तीस प्रश्न रहेंगे जिसका प्रत्येक अंक एक अंक का होगा। खंड बी में जो है दस प्रश्न रहेंगे जिसका प्रत्येक अंक दो अंक का होगा। खंड सी में जो है आपका पाँच प्रश्न रहेंगे जिसका अंक चार अंक का होगा, और खंड डी में जो चार प्रश्न होंगे उसका अंक पाँच होगा। यानी पाँच क्वेश्चनों का चार अंक और चार क्वेश्चनों का पाँच अंक, ठीक है, यानी बीस बीस उधर और इधर बीस, तो आपका हो गया चालीस और चालीस सॉरी बीस और बीस चालीस और बीस यहाँ पे साठ और साठ अड़तीस से नब्बे, नब्बे अंक का जो है आपका एग्जाम लिया जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं खंड ये जो है, ठीक है, यहाँ से शुरू हो जाते हैं खंड ए। तो खंड ए में पहले ही हम बताए थे आपको कि अभाज्य गुणनखंड वाला पूछ सकते हैं कि अभाज्य गुणनखंड, तो एक सौ कुड़ी का अभाज्य गुणनफल है, इन्हीं इस एक सौ कुड़ी का अगर अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो उसका अभाज्य गुणनखंड का क्या होगा। यहाँ पे जो ये चित्र दिया गया है इसका जो है शून्यांकों की संख्या क्या होंगी, तो इसमें हम जानते हैं कि शून्यांकों की संख्या दो होंगी। और इनमें से द्विघात समीकरण है, कौन इनमें से द्विघात समीकरण है। अब हालांकि यहाँ पे जो है तीनों क्वेश्चन को लगभग आपको सॉल्व करके देखना होगा, तभी अगर आप बोल पाएंगे कि कौन द्विघात समीकरण होगा और कौन नहीं होगा। तो हालांकि इसमें थोड़ा सा आपको जो है मेहनत बढ़ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसका जो है मान कितना आएंगे, तो हम जानते हैं कि अगर ऊपर नीचे होंगे तो क्या हो जाता है, तो यहाँ पे साइन ये है और ये है, तो कट कट के यहाँ पे वन हो जाना चाहिए। हालांकि यहाँ पे कोई ऑप्शन में वन नहीं दिया है, तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन में टू टू दे दिया है, लेकिन इसमें से कोई एक ऑप्शन में वन होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद समांतर श्रेणी यहाँ पे है, इनमें के सार्वांतर कौन सा होगा और क्या होगा।
और छः नंबर क्वेश्चन भी उसी तरह में है, लेकिन सिर्फ उसी को ऑब्जेक्टिव रूप में बदल दिया गया है। और सभी वृत्त हो क्या होते हैं, ठीक है, सभी वृत्त जो होते हैं वो क्या होते हैं। तो हालांकि ऑब्जेक्टिव पैटर्न को देखने के लिए आप इस सिस्टम को देख सकते हैं, लेकिन इससे पहले हम जो आपको मैथमेटिक्स का Important Question दिए हैं वो आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वही ज़रूरी है। और वहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन को हम इंक्लूड करके रखे हैं और जितने भी क्वेश्चन के पैटर्न ये हो रहा है सभी कुछ वहीं पर हम इंक्लूड रखे हैं यहाँ पे। उसके बाद आप देख सकते हैं सभी वृत्त जो होते हैं क्या होते हैं, सभी वृत्त समरूप होते हैं, ये भी वहाँ पे था। उसके बाद ये भी क्वेश्चन था कि इनका जो है लौशा ज्ञात हो करना होगा आपको, ठीक है। तो द्विघात बहुपद क्या है, द्विघात बहुपद क्या होगा कि शून्यांकों के योगफल क्रमशः इतना, तो इतना इतना अगर शून्यांकों का योगफल और ये है तो इनमें से कौन सा द्विघात बहुपद होगा, तो इसको भी आपको राप करके देखना पड़ेगा। उसके बाद टी स्क्वायर, तो ये अगर देखें तो ये इजीली बन जाएगा क्योंकि प्लस माइनस रूट अंडर जो है तो बी एन बी इसका आंसर राइट आंसर आ जाएगा। इनमें से द्विघाती सूत्रों का कौन सा सूत्र होते हैं, तो द्विघाती सूत्रों का यहाँ पे होता है minus b plus minus root under b square minus four a c by two a. अगर हालांकि देखा जाए बढ़िया से तो आपका ये आंसर जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बताया जा रहा है बारह नंबर में यदि डी जीरो है अर्थात विभक्तर शून्य हो तो इनमें से मूल क्या होंगे, तो मूल बराबर और वास्तविक होंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बताया जा रहा है कि कर्णों का स्क्वायर जो बराबर लंबो स्क्वायर जो आधा स्क्वायर होता है तो वह कौन सा त्रिभुज होता है, तो समकोणी त्रिभुज होता है, यानी इसका आंसर जो है डी हो जाएगा। यहाँ पे दो बिंदु दिया गया है तो इनके बीच की दूरी क्या होंगी, तो दो बिंदु के बीच की दूरी क्या होगा, रूट अंडर यहाँ पे है जो यानी सी नंबर इसका राइट, सॉरी सॉरी सी नहीं डी आंसर इसका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। हम जानते हैं एक्स टू माइनस नहीं नहीं ये भी नहीं होंगे, आपका पहला नंबर ही सही रहेगा, ठीक है। तो पहला नंबर सही होगा लेकिन यहाँ पे जो है एक्स टू हो जाएगा, ठीक है। X two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, यहाँ पे वन नहीं के कारण हम उसको ध्यान नहीं दिए थे, अगर देखेंगे, ठीक है। तो साइन तीस डिग्री का मान कितना होता है, तो हम जानते हैं साइन तीस डिग्री का मान वन बाई टू होता है, तो यहाँ पे सी आंसर राइट हो जाएगा। साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है, कॉस थीटा। ये भुजा वाले घन का आयतन क्या होगा, तो ये भुजा वाले घन घन का क्या पूछा गया आयतन, तो ये क्यों होगा। इनमें से शंकु का आयतन कौन सा है, शंकु का कौन सा यहाँ पे आयतन का फॉर्मूला है, one by three pi r square h होगा या वन बाई टू होगा, तो वन बाई थ्री हो जाएगा। वर्ग अंतराल पच्चीस से पचास का वर्ग चिन्ह क्या होंगे, तो दोनों को जोड़ दीजिए, दो से भगा दे दीजिए तो ऑटोमेटिक निकल जाएगा, ठीक है। उसके बाद बीस नंबर में है निम्नलिखित में से कौन सी कौन सी संख्या किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है, तो कौन सी घटना किसी प्रायिकता का नहीं हो सकता है, तो पंद्रह परसेंट यहाँ पे वन पॉइंट फाइव और यहाँ पे zero point seven three by two, तो थ्री बाई टू, यानी सब कुछ यहाँ पे हो सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सी नंबर नहीं होंगे, पंद्रह परसेंट नहीं हो सकता है, ठीक है। उसके बाद <clears throat> यहाँ से शुरू होता है इक्कीस नंबर क्वेश्चन सबका शुरू होता है, रिक्त स्थान को भरना पड़ेगा और इनमें जो है प्रत्येक क्वेश्चन में आपको दो अंक करके मिलेंगे। तो एक प्राकृतिक संख्या का अभाज्य गुणनखंड उनके गुणनखंडों का क्रम को जोड़ते हुए होता है, यानी एक प्राकृतिक संख्या का अभाज्य गुणनखंड जो है उनके गुणनखंडों के क्रम को जोड़ते हुए, तो अद्वितीय या अनेक, ठीक है। उसके बाद रूट टू क्या है, परिमेय या अपरिमेय, तो यहाँ पे अपरिमेय संख्या होगा। यदि A one by A two does not equal to B one by B two हो तो क्या होते हैं, आ, अनेक हल होंगे या अद्वितीय हल होंगे, तो ये सब चीज़ आपको पढ़ना पड़ेगा तभी जाकर आप ये कर सकते हैं। चौबीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, A x square plus B x plus C equal to zero हो तो विभक्तर क्या होंगे, तो विभक्तर जो है B square minus four A C हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है A x square plus B x plus C को कहते हैं, तो द्विघात बहुपद कहते हैं, द्विघात समीकरण कहते हैं। तो यहाँ पे द्विघात समीकरण के लिए इक्वल टू जीरो होना चाहिए, तो ये द्विघात बहुपद है, समीकरण नहीं है। उसके बाद B square minus four A C equal to zero हो तो हो तो क्या होते हैं ये, तो इसका जो है इक्वल टू जीरो होंगे तो वास्तविक ना काल्पनिक होंगे, तो वास्तविक होगा ये वाला, ठीक है। अगर माइनस में आ जाएंगे तो वो काल्पनिक हो जाएगा। किसी संख्या की ऐसी सूची जिनमें प्रत्येक पद का सर्वांतर समान हो तो उससे कहलाते हैं, तो प्रत्येक पद का अगर समान सर्वांतर समान हो जाते है उससे समांतर श्रेणी हम लोग कहेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है सभी डॉट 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 त्रिभुज होते हैं, तो सभी त्रिभुज क्या होते हैं, समबाहु त्रिभुज जो है समरूप होते हैं। ये भी हम आपको Important Question में दिया, नहीं हालांकि अगर इंपॉर्टेंट देखिए इस क्वेश्चन तो आपको पैटर्न फॉलो करना है, लेकिन आपको मेनली जो हम Important Question दिए हैं उसका pdf आपको बेहद ज़रूरी है, इसका भी pdf आपको बेहद ज़रूरी होंगे। तो खैर जो भी है, अब हम देखेंगे अगला क्वेश्चन खंड बी में जाएंगे। तो खंड बी में इकतीस से चालीस तक दो अंक का है, इसमें से एच सी एफ पूछा गया है, ये भी हम Important Question में इसको भी शामिल रखे हैं। X square minus two x minus eight द्विघात जो है बहुपद का शून्य ज्ञात करना होगा। और एक समद्विबाहु त्रिभुज सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए सी बराबर बी सी है, यदि ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर है तो सिद्ध करें कि ए बी सी एक समकोणी त्रिभुज है। उसके बाद साइन, यदि साइन ए बराबर थ्री बाई फोर हो तो कॉस ए का मान ज्ञात करना होगा, ठीक है। उसके बाद एक बिंदु क्यू से हाँ एक वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई चौबीस सेंटीमीटर तथा इतना इतना है, ठीक है। तो ये सब इजीली मैथ है, हालांकि इसको हम जल्दी ही फटाक से आपको आंसर बना के देंगे एक आंसर शीट में, और ये बहुत बेहतरीन मैथ है, इसको आप जल्दी ही इसको सॉल्व करके रखें। और हालांकि इससे बेहतर आपको हम यही बताएंगे कि यहाँ से आपको पैटर्न मिल जाएगा, हम बार बार यही बोलेंगे, लेकिन हम जो Important Question सेलेक्ट करके आपको दिए हैं उन्हीं सबसे पढ़िए, उन्हीं से जो है वहाँ से काफ़ी जो है सेट बन जाएंगे और काफ़ी आपको वहाँ पे नॉलेज हो जाएगा और उन्हीं सेट से, ठीक है। तो हालांकि यहाँ पे जो भी है क्वेश्चन देखिए, सी ग्रुप सी जो है ये भी हम क्वेश्चन आपको दिए थे, लेकिन ये मेरा सोलह नंबर में थे, ये भी हम सोलह नंबर में दिए थे। इसको हम वज्रगुणन विधि से भी इस साल बोले थे कि वज्रगुणन विधि से भी आएगा, वो भी आपको इंपॉर्टेंट है। ये भी मेरा इंपॉर्टेंट में था, ये भी मेरा इंपॉर्टेंट सीरीज में था, ये भी मेरा इंपॉर्टेंट सीरीज में था। एक भी क्वेश्चन यहाँ से अगर देखा जाए तो एक भी क्वेश्चन मेरा इंपॉर्टेंट सीरीज से नहीं गया है। उसके बाद यहाँ पे छिहत्तर, छियालीस, सत्तालीस दोनों यहाँ पे है। हम ये भी बताए थे कि आंधी आने से जो पेड़ टूट जाते हैं, इसको आप देख लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस साल। उसके बाद ये वाला भी मेरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में है, ठीक है, सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट में है। और यहाँ पे सिद्ध करें कि एक समकोणी त्रिभुज के कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्ग के बराबर होते हैं। उसके बाद पानी पीने वाला चौदह सेंटीमीटर ये भी दिए हैं और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने जो है दिया हुआ है। इससे और कई गुना ज़्यादा वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो उसका ज़रूर आप pdf लेने की कोशिश करें, या अगर pdf नहीं ले सकते हैं तो वो video को पहले पॉज करके आप देख सकते हैं। इस video के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक या तो इसका एंड स्क्रीन पर या मेरे चैनल में जाइए, जाने के बाद अभी हाल फिलहाल में वो video अपलोड किए हैं उसी सब देख सकते हैं। तो इस video में यहीं तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you, धन्यवाद।